फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के power button को दबाए बिना आप अपने फ़ोन को ना रीस्टार्ट कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन को ना पावर मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हैं, वो भी power button को दबाए बिना, वो भी दो तरीकों से रीस्टार्ट कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। तो चलिए पहले तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, पहला तरीका क्या होता है कि आपको अपने फ़ोन में ना ऊपर की साइड से क्विक पैनल ओपन करना है। ये, ये आपका क्विक पैनल होता है, ठीक है। इसमें आपको सबसे ऊपर की साइड ये पावर का बटन होता है, पावर का ये बटन टैप करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये बटन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया पहला तरीका फ़ोन को रीस्टार्ट करने का, वो भी power button को दबाए बिना, ठीक है। अब देखिए दूसरा तरीका क्या होता है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है नीचे एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलता है ये इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब आपका एक ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको ना असिस्टेंट मेन्यू का ये ऑप्शन मिलता है। असिस्टेंट मेन्यू का ये ऑप्शन इसके नेम के ऊपर आपको टैप करना है। तो आपका असिस्टेंट मेन्यू का ये पेज आएगा, इसमें आपको सबसे ऊपर ऑफ के सामने वाला बटन टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको अलाउ का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपका ये बटन ऑन हो जाएगा, चालू हो जाएगा। और जैसे ये बटन आपका ऑन हो जाता है ना, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर एक ये बटन दिखाई देता है। ये आप ध्यान से देख लीजिए, ये बटन आपका स्क्रीन के ऊपर शो हो जाता है, ठीक है। तो ये बटन आपका जो है ना स्क्रीन सभी ऐप में, स्क्रीन पे सभी जगह पे दिखाई देगा, ठीक है। तो इस बटन को आपको एक सिंगल टैप करना है, तो आपका इस तरीके से पेज ओपन होता है छोटा सा। इस पेज को आप लेफ्ट और राइट ऐसे स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसमें और भी ऑप्शन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस पेज में ना ये पावर ऑफ मेन्यू का ऑप्शन होता है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। पावर ऑफ मेन्यू पे तो आपका इस तरीके से पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करेंगे तो इससे अभी आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको ना दो तरीके बता दिए मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के, वो भी power button को दबाए बिना। तो इन दोनों तरीकों का यूज आप अपने फोन में जरूर करके देखिए।